स्वागत है आपका News11 Bharat में, आपके साथ मैं हूँ शारिफ इब्राहिम। चाईबासा में पीड़ित परिवार से मुलाकात करने के बाद सीएम हेमंत सोरेन वापस रांची लौट आए हैं। एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बात करने के दौरान उन्होंने कहा है कि सरकार पीड़ित परिवार के साथ खड़ी है, दोषियों को किसी भी हाल में नहीं छोड़ा जाएगा। ये बातें कही है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने। लोगों की सुरक्षा सरकार की पहली प्राथमिकता है, किसी व्यक्ति पर नहीं, हमारे परिवार पर हमला है और हम इसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करेंगे, कहना है मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का। कि चाईबासा में हत्याकांड के पीड़ित परिजनों से मुलाकात कर वापस सीएम रांची लौट आए हैं। इस दौरान एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि सुरक्षा सरकार की पहली प्राथमिकता है।
मना ही कानून को किसी को हाथ में लेने का अधिकार नहीं है। हमारी तरफ से हिदायत भी है कि कोई ऐसा काम ना करे, क्योंकि कानून हाथ में लेने वालों को सख्ती से निपटा जाएगा, ये बिल्कुल स्पष्ट है। और घटना मर्माहत करने वाली है। इस विषय पर एसआईटी पहले ही गठित है और इस संदर्भ में विस्तृत रूप में समय आने पर आपको बताया जाएगा। आज मैं पहले भी कहता रहा हूं, चूंकि झारखंड सिर्फ हमारे लिए राज्य नहीं, एक परिवार है। ये घटना हमारे परिवार के बीच में घटी है। उनके इस दुख के घड़ी में हम उनके साथ प्रवृत्ति के लिए।
तो बताया कि चाईबासा में हत्याकांड के पीड़ित परिजनों से मुलाकात कर वापस रांची लौटे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। उन्होंने एयरपोर्ट पर पत्रकारों से बात करने के दौरान कहा कि सुरक्षा सरकार की पहली प्राथमिकता है और इस तरह की घटनाएं दोबारा ना हो, इसके लिए पुलिस प्रशासन को सख्त निर्देश दिए गए हैं। तो आपको बताएं कि चाईबासा में हत्याकांड के पीड़ित परिजनों से मुलाकात कर कर सीएम हेमंत सोरेन वापस रांची लौट आए हैं। इस दौरान उन्होंने कहा कि सरकार की पहली प्राथमिकता है झारखंड वासियों की सुरक्षा, इस तरह की घटनाएं दोबारा ना हो, इसको लेकर उन्होंने सख्त निर्देश दिए हैं पुलिस प्रशासन को। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि इस घटना में शामिल जो भी आरोपी हैं उन्हें किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा।